ये क्वेश्चन class 10 mensuration का सिलेंडर के ऊपर है। इसको अगर हम क्वेश्चन पढ़ते हैं तो बोलता है a cylindrical tank 7 metre in diameter contains water to a depth of 4 metre, find the total area of the wet surface. सबसे पहले अगर एक डायग्राम देखें हम लोग, इसी का डायग्राम अगर बना लेते हैं तो हमको बनाने में, सॉल्व करने में आसानी होगी। सपोज कर लेते हैं ये सिलेंडर है जिसका कि डायमीटर जो है 4 मीटर दिया हुआ है, डायमीटर 4 मीटर है, सॉरी डायमीटर 4 मीटर ने हाइट दिया हुआ है 4 मीटर तक पानी है इसमें, तो 4 मीटर तक पानी है, ये मान लेते हैं ये हाइट 4 मीटर और आपका इसका डायमीटर जो है 7 मीटर दिया हुआ है, तो डायमीटर 7 मीटर है, इसका मतलब रेडियस जो है वो आर इज इक्वल टू हो जाएगा seven by two, that is 3.5 metre. अब हाइट दिया, अब निकालना है आपको find the total area of the wet surface. तो पानी अगर यहाँ तक है तो ये कर्व्ड सरफेस एरिया भीगा होगा, वेट होगा, और उसके साथ बेस में भी पानी लगा होगा। तो अगर हम इतना एरिया कर्व्ड सरफेस एरिया और प्लस एक ही बेस एरिया, दोनों बेस एरिया नहीं क्योंकि ऊपर में पानी नहीं है, तो वेट ये प्लस ये दोनों एरिया निकालते हैं तो हमारा ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। तो सबसे पहले हम चलते हैं इस एरिया को निकालते हैं। तो सी एस ए यानी curved surface area is equal to होता है 2 पाई आर एच। 2 पाई का वैल्यू लेने बोला है कितना 3.14, तो 3.14 इंटू आर का वैल्यू है कितना 3.5 इंटू हाइट कितना है 4 मीटर, ये हो गया मीटर स्क्वायर। तो इसको अगर हम करते हैं तो ये हो जाता है, अ, 6.28 इंटू ये हो जाता है 14, और इसको अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना होगा
Six point two eight fourteen eighty seven point nine two
87.92 मीटर स्क्वायर। ये एरिया निकल गया इतना सा, ये कर्व्ड सरफेस एरिया सिलेंडर का। अब एक एरिया और, अ, वेट होगा जो कि बेस है, तो area of base is equal to, ये सर, सर्कुलर है, एरिया होगा पाई आर स्क्वायर, तो पाई का वैल्यू लेना है 3.14 into 3.5 into 3.5 metre square. तो ये हो गया 3.14 इंटू, अगर 3.5 इंटू 3.5 करें तो ये आएगा 12.25, और 12.25 इंटू 3.14 करेंगे तो कितना आएगा भाई,
Two five. Thirty eight point four six five.
38.465। तो total wet area, total wet area is equal to हो गया 87.92 metre square plus, uh, nine two, nine two five, nine two five metre square plus 38.465 metre square.
Eighty five. Five.
और इसको अगर टोटल करते हैं तो ये आता है one twenty six, twenty six point three nine metre square.
Point three nine.
This is your required answer. Thank you.